डार्क स्किन को फेर बनाने का सबसे अच्छा फेशियत हाई फ्रेंड्स मैंने ना हमारी यूट्यूब चानल ब्यूटी सिक्रेट सिंदी में आपका एक बाद फिर से स्वागत करती हूँ शादियों का सिजन स्टार्ट हो चुका है हर लटकी अपनी तुचा का रंग साफ गोरा करने की कोशिश करती हैं आज जो स्टेप बाइ स्टेप हॉमेड फेशल आपसे शेयर करूँगी ये डार्क स्किन को भी लाइटन और वाइटन करने में हैटफुल होगा वीडियो कम्प्लीट एंड तक देखिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू कीजिए सो हमारा फर्स टेप है फेश क्लीनिंग फेश क्लीनिंग के लिए आपके पास ही दो अप्शन सबसे पहला ये कि आप अपना रॉस वाटर ले और इसके स्प्रे से भी आपने स्किन को साफ कर सकती है और दूसरा फेश क्लीनर बनाने के लिए एक बॉल में दो चमच एड़ करें रॉम मिल्क यानि कच्चा दूद और इसके बाद इसमें डालें क्रॉस वाटर यानि गुलाब चल दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें ये फेश क्लीनर आपके पोर्स में भरी गंदगी को साफ कर तवचा को क्लियर करने का बहुत अच्छे से काम करता है इसे कॉटन से अपने चेहरे पर अपलाई करके अच्छे से क्लीन करें इस स्क्रब के लिए हम यूज करेंगे फैनल सीड यानि सौफ को सौफ का यूज करने के लिए पहले आपको इसका पाउडर बनाना है फैनल सीड नैचरली आपकी स्किन में एक एक्सफोलियेटिंग का काम करती है सो पहले एक बॉल में दो चमच फैनल सीड पाउडर नैक्स टू डेवल स्पून रौ मिल्क डाल कर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ये स्क्रब बहुत ही माइल्ड और सौफ होगा इसके यूज से स्किन साफ और चमकदार होगी इसे लेकर चेहरे पर अच्छी तरह से अपलाई करें और अच्छी तरह से सर्कुलर मोशन में रब करके स्क्रब की तरह इसे यूज करें आप इसे पांच मिंट के लिए यूज करें और इसके बाद चाहरे को वाश कर ले इससे आपका स्किन टोन बहुत ही ब्राइटन होगा जिसके लिए एक बाल में 1 टी स्पून ग्रैम फ्लोर टोपिंच टमरिक, 1 टी स्पून हनी लास्ली एड करें राउ मिल्क और अच्छी तरह से मिक्स कर ले आपका ये वाइटनिंग पैक बिल्कुल तयार है ये ना सिर्फ आपके स्किन से टैनिंग को निकालता है तो आप इसे लेकर अपने पूरे चहरे पर अपलाई करें और ड्राइ होने दे उसके बाद चहरे को रब करके वाश कर ले लास्ट फाइनल स्टेप है फेस मॉस्चराइजिंग जिसके लिए मेरे पास है जॉनसन मिल्क प्लस राइस लोशन इसे अपलाई करके चहरे पर अच्छी तरह से डैप करके मसाज करें इसके अलावा आप कोई भी मॉस्चराइजर क्रीम यूज कर सकते हैं या फिर आप वाइटमिन E कैपसूर भी इसके लिए यूज कर सकते हैं इस छोटी से फेशियल को कम्पलीट करने के बाद आपकी स्किन टॉन बहुत फेयर और ब्राइट होगी तो आप प्लीज इस फेशियल को एक बार जरूर ट्राइ करके देखेगा अगर आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तो नीचे कमेंट्स में शेयर करना बिल्कुल न भूले वीडियो पसंद आये तो लाइक करें और चैनल को भी सबस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए स्टे हल्दी बाइं टेक क्यार